देखिए, शिक्षा एक बहुत बड़ी चीज़ है और शिक्षा कहते हैं ना कि सफलता की कुंजी होती है, लेकिन बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं हमारे जो बहुत कड़ी मेहनत करते हैं, उसके बाद भी सफलता नहीं पाते हैं और जब सफलता नहीं मिलती है उन्हें लगता है कि उनके माँ बाप को भी लगता है कि ऐसा क्या हो गया। हो सकता है उनके घर में आप उस विद्यार्थी के घर में कुछ वास्तु दोष हो, तो मुझे लगता है कि vastushastra के अनुसार भी उस उन पर थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। जैसे कि ईशान कोण जो होता है हमारे घर का, हमारे घर का जो उत्तर पूर्व का जो कोना होता है वो हमारे मेंटल पीसनेस के लिए होता है। तो अगर उस हिस्से में अगर आपने कबाड़ रखा है, उस हिस्से में अगर कोई ऐसा चीज़ रखा है जो व्यर्थ है, तो आप ऐसा समझिए कि आपको मेंटल पीस नहीं रहेगा। अगर आपके घर में खराब इलेक्ट्रॉनिक्स के सामान पड़े हुए हैं तो आप समझिए कि आपका राहु खराब होगा और आप कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाएंगे। आपके घर में जो छात्र हैं, छात्राएं हैं, वो कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाएंगे। अगर आपके घर में कहीं पे कोई नल बह रहा है, पानी बर्बाद हो रहा है और पानी का आप सही उपयोग नहीं कर रहे हैं, तो आप का, का कॉन्सेंट्रेशन, आपकी याददाश्त खराब रहेगी और आपका याददाश्त खराब हो जाएगा। अगर आपके घर में हमेशा बाथरूम गीला रहता है और बाथरूम हमेशा गंदा रहता है तो आप जो है ना, आपके अंदर निगेटिविटी बहुत भर जाएगी, तो आप एकाग्र एकाग्रता की कमी हो जाएगी, जिसके कारण से आप पढ़ाई पढ़ाई में कमी आएगी और आप कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाएंगे और आपको सफलता नहीं मिलेगी। अगर आप अपने घर के अंदर बहुत ज़्यादा नीले रंग का इस्तेमाल करते हैं, काले रंग का इस्तेमाल करते हैं या काले और लाल रंग का इस्तेमाल करते हैं बहुत ज़्यादा, घर में घर के पेंटिंग्स वगैरह काले और ला, लाल रंग से रंगे हुए हैं, तो आप कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे। आपके अंदर बहुत तरह का उतार चढ़ाव होगा, आपकी उग्रता बढ़ जाएगी। तो सौम्य कलर का इस्तेमाल करें, पानी का बहाव न करें, ईशान कोण को हमेशा साफ रखें और हल्के कलर का इस्तेमाल करें, जल को बर्बाद न होने दें। और हाँ, कोशिश करें कि जिस जगह पे जो छात्र और छात्राएं हैं सोएं अगर, तो उस जगह पे जो है ना तांबे के बर्तन में थोड़ा सा जल भर के सोएं रात में, और सुबह भी उस जल को किसी बढ़ते हुए पौधा में, जो जो पौधा बहुत तेज़ी से बढ़ती है तो उस पौधा में आप जल दे दें। इससे क्या होगा कि आपका जितनी भी निगेटिविटी होगी आपकी ख़त्म होगी। और ये छोटी छोटी vastu tips है। आप गणेश जी की प्रतिमा का का उपयोग करें, उनकी प्रतिमा को अपने सामने रखें, अपने वर्किंग टेबल पर रखें, मोर का पंख आप रख सकते हैं अपनी किताब के अंदर, उससे आपको बहुत सौम्यता मिलेगी, आपको आपको बुक्स से, आपको किताबों से प्रेम हो जाएगा। और कहते हैं प्रेम जब किसी चीज़ से हो जाएगा तो अपने आप कंसंट्रेशन बढ़ेगी और आप प्रतियोगिताओं में सफलता आपको मिलनी शुरू हो जाएगी। तो इन सब चीज़ों पे आप ध्यान दें, माता रानी चाहेंगी तो सफलता जरूर मिलेगी।